प्यारी बेष्चों, निमस्कार, चलिए तो आज हम बात कर रहे हैं तिर्भूज में, है ना, कि अगर तिर्भूज के अंदर बरित देदे, तिर्भूज के अंदर में बरित देदे, या कोई भी तिर्भूज के बाहर का बरित, त nella three self को touch करते हुए जाए, वो बरित की बात क ठीक है तो आपको पता है कि ये बृत कहलाता है वो अंता बृत कहलाता है ये बृत कहलाता है वो परी बृत कहलाता है और ऐसी सित में बताये थे कि तिर्भूज का शित्फल बराबर होता है और गुना एस नहीं और ऐसा इस में बताये थे कि तिर्भूज का शित्फल बराबर होता है ABC बटा 4R नहीं ABC बटा 4R यह S क्या है तिनों बुजाओं का योग का आधा याने की अर्थ परमीती है A बृत का तिजिया R हो गया A बृत का तिजिया A बला हो गया यह बात मैंने आपको बता चुका हूँ अज इस इसमकोण में आएंगे इसके बाद समभाशों में आएंगे इस सारा कंसेप्ट आपको हम दे दिये चलिए तो सिधे आते हैं QuesSHEN पर QuesSHEN क्या कहता है पहला Ques heaven यहां पे दिया है इस पर आधारित की एक तिर्भूज की आंतर'RE 6 cm है यानि कि यह तिर्भुज अगर है तो इसका अंदर में जो बृत है इसकी तिर्जिया कह रहा है दिया हुआ है आर ये वाला आर 6 cm है कितना है 6 cm है तथा इसकी भुजाओं के लंबाई का यो यानि कि A पलस B पलस C दिया हुआ है 50 cm आप शे पुशा गया है कि तिर्भूज का श्यत्फल क्या होगा यानि इस तिर्भूज का एरिया बताओ अभी बताये हैं कि अन्तावित का तिर्जिया दे दे तो एरिया होता है तिर्भूज का आर एस नहीं आर गुना एस तो आर तो हमको पता है शी एस इसकी मदल से निकल जाएगा एस तिनों भुजाओं के योग का आधा 50 है तो एस कितना हो जाएगा 25 यह भी निकल गया यानि कि इसका एरिया हो जाएगा 6 गुणा 25 यानि कि डेर सव बर्ग सेंटी मीटर ठीक है न बहुत ही सिंपल कोश्चन है लेकिन फर्मूला याद रहने पर ठीक है चलिए इस पर अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन क्या कहता है ठीक है अगला कोश्चन कहता है कि एक की तिर्भूच की परीधी 24 सिंटी मीटर है तिर्भूच की परीधी सुनकर घवराईएगा नहीं परीधी हो या परिमाप हो चारों का घेरा होता है तिर्भूच की परीधी का मतलब A पलस B पलस C के बारें बोल रहा है कि 24 सिंटी मीटर है या तो अगर याद नहीं है तो आगे हम बताएंगे बित, वह हम बताएंगे बित की परीदी वराबर होता है 2piR, जो गिवेन है 44 cm, यह दिया हुआ है 44 cm, आपको बताना है कि तिर्भुज का सित्फल क्या होगा, तो देखो यहां से अगर निकालना चाहो तो यह अन्ता बित का त जिजा निकाल सकता है 14 बटा 2 पाई पाई का मतलब 22 बटा 7 नहीं अब पाई का मतलब 22 बटा 7 यह 44 है तो बाई दुनी 44 कर जाएगा यानि कि आर कमान कितना आ जाएगा 7 और यहां से तुम चाहो तो एस निकाल लोगे अर्थ पर निदी अर्थ पर मिती तिनों बुजाओं का यह का आधा तो 24 का आधा कितना हो जाएगा 12 यानि कि एस भी पता हो गया आर भी पता हो गया हमसे पूछा गया कि तिर्भूज का शित्फल क्या होगा तिर्भूज का शित्फल होता है आर गुना एस आर आपका है 7 एस है 12 तो बरसते 84 बर्ग सेंटी मीटर इस तिर्भूज सा बात आपसे और हम कर लेना चाहेंगे तिक कभी भी सम marginalized केДа कभी भी सने कोन त्रभूज की बात करें अग्राला व्रत धासर अथा कि नहते हुद कि किया ने कुसी बहते है अंतर हमां क्या होता है सिल निकालना चाह्ये तो तुर्भूज का स्भाटा स होगा यानि कि ए अंदर अंत्रिक भीट होगा उसका अगर अर्ड निकालेंगे तो हो जाएगा तिर्भूज का शेत्फल भाटा एस और समकॉन त्रूज में एक और बताये थे अंत्रिक भीट का 30 बतान से निकालने के लिए कि A पलस B माइनस C बटा 2 याद है यह अगर A हो यह B हो यह C हो कंड़ C हो तो यह फ्रमूला होता है यानि कि अंतरवित का तिर्जिया ऐसे हम दो तरीका से निकालेंगे क्योंकि यह वाला तरीका तो सभी तिर्भूज पर लागू होता है चाहे समकौन हो, संभाव हो, कोई भी तिर्भूज हो सब में यह काम करेगा और समकौन का अलग से एक और तरीका मैंने बताया था यानि कि समकौन का अंतरवित का तिया निकालने का दो फ्रमूला हमको मिल जागा एक जेनरल फ्रमूला जो सब पर लागू होता अगर इसका कड तेरा है ते इसका तुज जो हो जाएँगा 6.5 यह हो गया अंतरवित अंतरवित और इसकी बाते हैं कर रहें ितनी बात की जनकारी आपको हर हालत की चाहिए नहीं कटस्ट यह जो कहतेंjed अब यहां पर हम बात जो करेंगे सबसे पहले कोश्चन का कहता है तिर्भूज की अंतरवित का तिर्जिया ग्याद करें अगर उसका एरिया 30 है यानि की एक समकून तिर्भूज दिया है अब हमसे पूशता है कि इसका अंतरवित का तिर्जिया बताओ अगर उसका स्यथफल 30 है अगर कंड 13 है अब एक बताओ फासा पहले हम इसको मौकी बनाने की बात करते हैं कंड 13 हो कंड तो दिया हुआ है 13 अगर इसका एरिया 30 बोर रहा है जैसी कंड 13 आया तो आपका दिमाग में घंटी जरू बजा होगा कि भाईया एक हम पढ़े थे पाच बारा तेरा का टिपलिट कंड 13 हो तो उसकी लंबत भुजा पाच बारा हो सकती है तो अगर हम इसको पाच इसको बारा मानते हैं तो क्या ये सेटिफाइट करता है तो हम वो भी करके देखना होगा क्योंकि एरिया बोला था कि 30 है तो देखो तो अगर लंबत भुजा पाच और बारा लेते हैं तो इसका एरिया 30 आता है का तो बारा पज़े 60 का था 30 आ रहा है यानि कि ये सेटिफाइट कर रहा है यानि कि हर हालत में इसकी ये लंबिक जो भुजाएं हैं वो पाच और बारा ही क्लिए क्या होगा पाच और बारा होगा अब बताओ कि हमसे पुशा था कि अंदर में जो ब्रीत है उसकी तिर्जिया बतादो क्या होगा यानि आर कमान सोट की आर कमान यह हम अभी पढ़ चुके हैं कि A पलस B माइनस C बटर टू होता है नहीं अब A हो गया पाच B हो गया बा सिंटिमीटर जो option B में है अब एक बबताओ यह तो ट्रिपलेट तुमने अनुमान सा लगा लिया अस्यट कर गया बिरिफाई हम कर लिये कि सही में यही इसका मान यह है हो सकता है यह मान नहीं आता इसका area 30 न रहता तब कैसे फिरिफाई करते बाराव आपांस से नहीं हो प इसका अंतवरित का तीजिया हमें निकालना था, जबकि इसका एरिया का मतलब 1 बटा 2 A V समकून तो एरिया का होता है, 1 बटा 2 A V दिया हुआ था 30, यानि कि A V का मान यहां से निकालना चाहें, तो हो जाएगा 60 हाँ या ना एरिया तिर्भुज का एरिया एक वट्टू कोने अधागोने हुचाई मतलब कि अगर ए है ये बी है और ये सी है तब ये कह सकते हैं हमने एक वटर टू अबी बराबर 30 यानि कि वडराबर 60 सिंटीमेटर आगे क्या दिया था इसमें जी तो इसमें कहा था कि कर्ण है 13 यानि कि ये सी का मान क्या दिया हुआ था 13 दिया हुआ था तो एक फ्रमौला और तुमको आता है हण ना समकौन तोज में कि लंb square प्लस अधार square बरावर कारण square यानि हम इसको लिख सकते हैं a square प्लस b square बरावर c square c square का मतलब 179 नहीं यह 179 हम लिख सकते हैं यानि a b पता हो गया a square प्लस b square पता हो गया और हमें निकालना किया है तो आंत्रिक बित की तिर्जिया यह याद रहे हमें निकालना है R यह मेरा M है अब बताओ कि यह दोनों की मदद से क्या A पलस B निकाला जा सकता है बिल्कुल आप जानते हो चलो यहां आ जाते हैं नीचे दिखाई न दे तो आप जानते हो कि A पलस B का होल स्कॉाइर बराबर A स् P पलस B स्कॉाइर पलस 2A B होता है या नहीं होता है बचपन से हम रठते आया है एक फर्मुला को बिल्कुल सब को याद होगा A स्कॉाइर पलस B एक सो अनतर है और AB का मान यहाँ पर दिया हुआ है 60 आया है तो 2AB का मान हो जाएगा 120 नहीं यानि की 280 अब यहां पर अगर A प अब बताओ हमें अन्ताभित कातिजिया R निकालना है R वराबर अभी हमने सिखा है A पलस B माइनस C बटा 2 ठीक है A पलस B आपका 17 हो गया और C अभी यहाँ पे दिया हुआ है 13 अब बटा 2 करेंगे तो क्या R का मान 17 में से 13 गया 4 बटा 2 यानि कि 2 cm नहीं आयागा क्या यह मेरा प्रस्न का जवाब होगा ठीक है तो बेसिक तरीका मेरा बनाने का यह होगा अगर ट्रिपलेट सेट नहीं किया तो ठीक है अगर सेट कर जाता है तब तो अराम से तो समकोन तिर्भूज का area क्या होगा ठीक है यानि की एक समकोन तिर्भूज है ये वाला मालो ये भुजा A ये भुजा B ये भुजा C ठीक है यहाँ पर अंत्रिक बृत का तिर्जिया यानि की शोटकी R दिया हुआ है दो बर की R दिया हुआ साथ पहले बरकी आरकी आपको बात बता दूँ अगर ये समकोन तर्भूज में है तो इसकी परिवरित की तीजिया क्या होता है कर्ण का आधा होता है ये तो आपको पता ही है नहीं यानि की जो कर्ण है इसका आधा होगा परिवरित की तीजिया यहाँ पर कहा है कि परिवरित की त तो सीधे हम लिख सकते हैं यहाँ पर 14 cm हाँ या ना जैसे यह वाला तिर्जिया आपको साथ दिया हुआ है तो साथ बराबर हो जाएगा कर्ण बटा टू तो कर्ण बराबर साथ दूनी 14 हाँ या ना यह 14 होगा कि नहीं होगा बिलकुल होगा अगर कहादे कि समकौन तर्भु कि परी तिर्जिया पाँच है तो कर्ण 10 हो जाएगा पांदूनी 10 कर्ण का दूगना होगा कह दे कि परी तिर्जिया शेद पाँच है तो कर्ण 13 हो जाएगा उसका डबल हो जाएगा ऐसे भी देखो ना भई कर्ण बराबर टूगना परी तिर्जिया परी तिर्जिया का द थीख़ईा है दो सिंटी मीटर अन्तरच बस बीज़शी दो सिंटी मेडर यह कह रहा है कि R वरावर दिया हुआ है 2 सिंटी मीटर तो अब बताओ कि R से अब कैसे निकालोगे क्या करोगे इसको हटा दो तो हम कहेंगे कि R वरावर होता है A पलस B माइनस C बटा 2 आर बराबर A पलस B माइनस C बटा 2 होता है है न और ये वाला आप कमान दिया हुआ है दो यानि कि A पलस B अगर निकालना चाहो तो हो जाएगा 4 माइनस 4 पलस C C कमान 14 है अगर यहां पे 14 पूट कर दोगे तो यह हो जाएगा 18 सिधा सिधी लिख देते हैं A पलस B कितना हो जाएगा 18 कैसे हुआ फिर से देखो ये C 14 यहां पे पूट कर दिये A पलस B माइनस 14 बराबर 4 तो A पलस B बराबर 4 पलस 14 यानि कि 18 तो ये 18 A पलस B मेरा आगर 18 ठीक है अब हम हमें निकालना किया है तो समकोन तिर्भूज का शित्फल निकालना है तो समकोन तिर्भूज का शित्फल निकालना है तो हम सिधे लिखेंगे तिर्भूज का शित्फल बराबर क्या होता है R गुना S ऐसे तो शित्फल बराबर 1 बटा 2 गुना A भी भी होता है नहीं ऐसे भी निकाल सकते थे आप लेकिन ये ना करके हम सिधे अगर ये लिखे हना अन्तवित का तीजिया पता है आर तो हम लिखेंगे आर एस आर हमें पता है दो सिंटिमीटर आर एस भी हमें पता हो चुका है गौर्ड से देखा जाए आर एस बराबर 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 ठीक है तो यस भी हमें पता हो गया 16 तो इसका इरिया आ गया 32,antes 1, lear 굉장히 हो strategies आँए देख ले ना बर्ग सेंटील मेट्र सेंटीमीट्र सिं। आटील मीट! यानि कि ये मेरा पूस्न का जिवाब होागा तो उमीद करते हैं ये बात भी आपको आ गया होगा चलिए अगले question की तरफ देखते हैं, अगला question क्या कहता है, अगला question यहाँ पर कहता है, हाँ उसको, अभी जो question पढ़े है उसको, हना, a plus b का whole इसको और के फुर्णा लगा भी हम बना सकते थे, ठीक है, वो इसे भी बन जाता है, बता दें क्या, दोखो, यहाँ पर कह रहा था कि एक समकोन तरूज है, दूसरा तरीका भी देख लो, यही question का, जो हम भी बता है, तो इसमें अगर a है, यह b है, यह c है, हमसे बोला कि इसकी परितिया साथ है, यानि कि करण केतना हो जाएगा, 14, यह तो बसमज़ रहा है, यानि कि इसकी मदर से निकालना चाहो तो कह सकता है, a square plus b square, बरावर c square, यानि कि 14 का बर 196 है, लिख सकते हैं कि नहीं, यह पहला मेरा sentence निकला, दूसरी बाद परितिया, आर बोल रहा था, आर बोल रहा था यहां पे, कि 2 cm है, तो आर कमान होता है, a plus b minus c बटा 2, a plus b minus c बटा 2, यह दिया हुआ है, कितना 2, तो हम कर सकते थे कि a plus b कितना होगा, तो 4 plus c, यानि कि 18 होगा, a पता होगया, a पता होगया, तो यहां पे हम a plus b का whole square का फूमला लगा देते हैं, ठीक है, वो होता है, a square plus b square plus 2 a b, बरावर a plus b का whole square, ठीक है, a square plus b square कितना था, 196 था, a b, हमें निकालना है अभी, और a plus b, 18, 18 का बर करेंगे, त हो जाएगा 324, यानि कि a b कमान निकालो तो कितना होगा, तो 324 में से उस यान में घटा ओ, तो 14 में से 6 गया, 8, 18 में से 9 गया, दू, इतना बटा 2 हो जाएगा, यानि कि 64 हो जाएगा, a b कमान कितना हो जाएगा, 64, a b 64 हो गया, हमें निकालना है तिर्भूज का शेथफल, तो तिर्भुज का सेफ़र होता है, एक बटा टू गुने, आधार गुने उचाई, ठीक, तो एक बटा टू गुने, ये भी तो हमको कमीन रूप से पता है, ये भी कितना, 64, 64, पर पूट कर देंगे, आ जाएगा उत्तर 32, मतलब ऐसे भी बना सकता है, कहने का मतलब देखो, एक जाएक में, जब हम बैटते हैं, तो कभी ऐसा नहीए कि वही तरीका पर हाथ आप को जाएगा, हो सकता है, ऐसे ही आपको बढ़ जएगा, जैसे हाथ मेरा बढ़ जाएगा, ओईसे मेरे उसका उतर निकल देंगे, हां कोई में एक आला ज़या जा सकता है, कोई में एका किया जाए तो कहता है किसी समकोंत्रभूज का परिमाप यहाँ परिमाप दिया है दिहान से समझो अगर यह समकोंत्रभूज है ठीक है मान लिजी कि A है यह B है और यह C है इसका परिमाप दिया है कि शपन सिंटिमीटर है यानि कहने का मतलब यह है कि A पलस B पलस C हमारा दिया हुआ है शपन सिंटिमीटर ठीक है शपन सिंटिमीटर शेत्रफल 84 है शेत्रफल 84 है तो बिकर्ण के लंबाई क्या होगा शतफल का मतलब होता है 1 बटा 2 गुनह AB हमें दिया है 14 तो पहले तो बताओ कि AB हो जाएगा 4 डुनियाथ 168 हो जाएगा तो हमें विकर्ण बताना है याने कि C कमान बताना है कैसे निकलेगा C कमान तो सबसे पहले एरिया हमको पता है यानि की R निकाला जा सकता है तिर्भूज का शित्फल बराबर क्या होता है तो तिर्भूज का शित्फल बराबर होता है R गुना S होता है R गुना S चलिए तो R अगर निकल जाए तो काम बन जाएगा ठीक है तो चलिए यहां पर हम सिध्य R निकालने का प्रयास करते हैं तो हमें पता है R बराबर होता है तिर्भुज का स्रिथफल बटा S ठीक है यह R का फ्रोमूला होता है A पलस B माइनस C बटा 2 नहीं तिर्भुज का स्रिथफल दिया हुआ है कितना 84 यह तिर्भुज का स्थफल दिया हुआ है ठीक है कितना है 84 बटा एस एस होता अर्थ परमिती इसका आधा यानि की 28 यानि 28 दिया हो जाएगा यानि की ए पलस बी माइनस सी बराबर हो जाएगा 6 सोचो ए बाला और ए बाला पर हना तुम सोचो आपको सी चाहिए क्या निकाला जा सकता है बिल्कुल निकाला जा सकता है यहां पर डिटेल हम बता देते हैं ए पलस बी माइनस सी आपका आ गया 6 हमें निकालना है सी सी को रखना है बाकी को हटाना है क्या करना होगा घटाना होगा नहीं तो अगर इसको घटा होगे तो माइनस माइनस यह हो जाएगा पलस यानि कि C कमान कितना आ जाएगा 25 cm आपका कर्ण यानि कि B कर्ण पता हो गया 25 cm ठीक है तो बस इस कोशन को इधंग से हम बना डालेंगे ठीक है अब एक बात और बताओ आगे बढ़ने से पहले क्या समकोन तिर्भुज का जो भी कंसेप्ट आपको हम बताया था वो आपको याद है समकोने समभाहो तिर्भुज का अगर याद है तो अब हम जो बात करने बाले हैं वो समभाहो तिर्भुज बेपात करने बाले हैं ठीक है तो चलिए सुरू हो जाईए समभाहो तिर्भुज का कुछ एक्जामपल लेकर लेकिन संभाहो तिर्भुज को सुरूर करने से पहले सोटी सी बात हमको बताईए कि अगर ये A, B, C एक संभाहो तिर्भुज है तो इसकी पहली बात तीनों भुजा क्या होगा बराबर होगा दूसरी बात कि यह जो रेखा होगा है ना, चाहे तो इसको लम कहा दो, मादका कहा दो इस रेखा को, है ना, सारा चीह हम बोल देते हैं क्या बोलते हैं, तो सिर्ष लम भी बोलते हैं माधिका भी बोलते हैं कोन संभी भाजक भी बोलते हैं कोन संभी भाजक, उसके साथ कहने का मतलब सारा के सारा रेखा एक ही रेखा होती है सम्दिवाहू के अंतरगर्द सिर्फ ये वाला होता है लेकिन सम्दिवाहू के अंतरगर्द अगर ऐसा आजा है ये वाला रेखा तो ये भी ये ही होगा अगर ऐसा आजा है कि इससे हो गया इससे हो गया इससे आज़ा ये वाला तो ये भी आपका सारा के सारा ये होगा समभाहों में तीनो ये भी ये भी ये भी लेकिन समभाहों में सिर्फ अधार पर का जो लंब होता है वो ही सब एक होता है अता जब या फिर कहो केंद्र किया गुरुत्व केंद्र, या फिर कहो लंब केंद्र, सारा के सारा केंद्र भी क्या होगा, एक ही होगा, ये दो बात, पहले हम चुकी पढ़ चुके हैं, और आपको याद भी होगा, नहीं याद है, तो याद कर लिजे इसको, और इसमें सबसे बरी खा बासित में ने आपको बताया था कि ये इदी संभाहुतिर्भुज है तो थ्रासा मन कर रहा है कि कलरफूड बना दे रिड को लिखे तो यह वाला जो रखा होगा न यह रखा यह रखा ठीक है यह तो सारा के सारा एक ही होगा चाहे मातका कहो इस इसलम कहो कौन समध्याज़ा कहो लम समध्याज़ा कहो तो यह जो बाटेगा यह दो अनुपात एक में यह दो होगा तो एक होगा और यह वाला होगा दो रूट थिरी इतनी सी बात आपको याद रखना है अब यह क्या है तो यह कहो केंद रख तो द अगर इसको परीकिन कह देते हो तो यह बाहर से भी जायगा, तब इसका तीज़ा या बर्की आर हो जाएगा तो दोखो, यह फिक्स नहीं है कि अंत्रा बात का तीज़ा को छोटकी आर कहेंगे और परी बहर की आर कहेंगे ठीक है तो आगे का बेड़ा, रास्ता, सफर असानी से हम पार कर जाएंगे ठीक है तो अब मिटा दूँ चलिए देखते हैं इस पे कुछ एक्जामपल सबसे पहले सुरुक से करते हैं कहता है किसी संभाहो तिर्भुज का परिमाब 18 cm है सोचो अगर यह संभाहो तिर्भुज इसकी परिमाब दिया है 18 cm, कुछ भी दे, सबसे पहले यहां पर दिमाग में लाओ, यह जो रेखा होगा, यह दो और एक में बाटेगा, यह होगा 2 रूट 3, ननि इसकी भुजा होगा 2 रूट 3, कहता है कि इसकी परिमाब 18 cm है, यानि कि यह त तिनों भुजा का योग 18 है, तो यह 2 रूट 3, 2 रूट 3, 2 रूट 3, यानि यह प्रस्न कहा रहा है कि सीख सी रूट 3 का भेलू है 18 cm, यह कहा रहा है, परिमाब तिनों भुजा का योग 18 cm है, तो इसका मातका के लंबाई क्या है, मातका कहो, तो 3 का भेलू पूछ रहा है, अ 18 बटा 6 रूट 3 गुना 3 होगा कटता है भहिया तो काड़ दो बिल्कुल यह 3 बार में कट जाएगा रूट 3 से रूट 3 बार में कट जाएगा यानि कि 3 रूट 3 इसकी मादका की लंबाई होगा इसका मिटिन कितना होगा? 3 रूट 3 होगा ठीक है? जो आप्सन C में है चलो एक कोशन आउर है इसको भी देख लेते हैं अगर इस कोशन के बात करें तो काता है संभाहो तरूज की मादका 6 रूट 3 सिंटिमेटर यानि कि एवर मादका दिया है कोई बात नहीं यह रेखा हो गया यही मादका करो इसको जो भी कह दो दो एक दो रूट 3 है अब यहाँ पर एरेशियो होता है संभाहो तरूज में अब यहाँ पर कहता है कि संभाहो तरूज की मादका है 6 रूट 3 मादका मतलब यह बाला कितना है? 3 यानि कि यह प्रसन कहा रहा है कि तीन का भेलू है 6 रूट 3 तो भाईया हमको बता दो इसका परिमाप क्या होगा तो 2 रूट 3, 2 रूट 3, 2 रूट 3 कितना हो जागा 6 रूट 3 इसके मान पुछ रहा है, परिमाप यह हो गया तो 6 रूट 3 बटा 3 गुना 6 रूट 3 अब सोचो, रूट 3, रूट 3 तीन, तीन से तीन कट गया यानि की 37 सिंटीमीटर इसका परिमाप क्या होगा, 37 सिंटीमीटर ठीक है, यह मेरा प्रस्ट का जवाब होगा ठीक है, 37 का मतलब सी आगे बढ़ें, चलो बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन की बात करें तो यह कहता है कि किसी संभाहुत तरफुज की आंत्रिक तरजिया रूट 3 है अब सोचो, अगर यह संभाहुत तरफुज है तो आंत्रिक तरजिया की बात किया है तो सबसे पहले तो यह निकालो ये आपका होगा दो ये होगा एक ये होगा दो रूट थिरी आंतिक तिजिया ये होता है नहीं तो ये कहता है कि आंतिक तिजिया का मान है रूट थिरी यानि कि इसका भिलू दिया है यानि हम कहेंगे अनुपातिक एक का मान है रूट थिरी अब जिसका मान पूश है निकाल देंगे हमसे पूशत आए कि 33 का परिमाब क्या होगा यहाँ पर भी तो यह 2.3, 2.3, 2.3, 2.3 कितना हो जाएगा 6.3 यह हमसे मान पूशा तो क्या होगा रूट थिरी बटा एक गुना सीक्स रूट थिरी रूट थिरी और थिरी तीन सका 18 यानि कि परिमाब क्या होगा 18 सिंट्रीमिटर मेरा प्रस्ण का जवाब होगा option देख़ो 18 है कोई में तुमार दो है न है न ए में है अगला यहाँ पर question है next question उसको देखते है अगला question यहाँ पर कहता है कि इसे संभाहो तिरूज की परिवरीत का शेथफल थिरी पाई बट सिंट्रीमिटर है तिरूज का परिमाब क्या होगा सोचो यह एक संभाहो तिरूज है ठीक है यह परिवरीत का मतलब क्या हुआ तो यह वाला बरीत इसका area दिया हुआ है इसका area क्या होता है तो इसका area होता है pi r square इसका मान आपका दिया हुआ है 3 pi अब सोचो pi से pi cancel हो जाएगा r का मान हो जाएगा root 3 नहीं अब यहां पर आपको मैं पहले बता चुका हूँ कि यह होता है 2 यह होता है 1 यह होता है 2 root 3 नहीं यानि कि यह root 3 क्या मान दिया यह वाला मान दिया यह वाला मान root 3 दिया है तो हम इसको कह सकते हैं कि अनुपातिक दो का भेलू कितना हो गया, रूट थिरी हो गया, नहीं, अनुपातिक दो का मान कितना हो गया, रूट थिरी हो गया, तो तिर्फुज का परिमाब क्या है, परिमाब क्या होगा था, दो रूट थिरी, दो रूट थिरी, कितना हो जागा 9 cm आगे देखा जाए अगला कोशन काता है संभाहो तरूज की उचाई 4.3 cm है तो उसके परिवरीत अंतरवित का सित्फल कानुपाद क्या होगा अब देखो कभी भी संभाहो तरूज की बात करें तो थ्वासा यहां पर ध्यान देना इसमें मापस हमें कोई मतलब भी नहीं है अगर यह संभाहो तरूज है ठीक है तो संभाहो तरूज में पहले में बता दिया था कि यह जो रेसियो होता है यह दो होता है और एक होता है नहीं यह दो होता है और यह एक होता है हमसे पुशा है कि परिय बृत अंतर बृत के शित्फल कानुपाद क्या होगा तो सबसे पहले यह बताओ कि इसके अंदर में जो बृत होगा जो अंदर में बृत होगा यानि कि इसकी तीजिया क्या होगा एक होगा नहीं और इसकी जो बाहर में बृत होगा परिबृत ये वाला इसकी तीजिया कहेंगे तो ये वाला होगा बर्किया कितना होगा दो होगा बस यही कलसे प्याद रखना है कि अगर अन्ताबृत और परिबृत की तीजिया की बात करें तो सोटका से बर्का का जो है तीजिया दुगना होता है यानि हम यहाँ पर कह सकते हैं कि आर अनुपाद आर बराबर एक अनुपाद दो नहीं अब अगर इसकी एरिया के अनुपाद पुछे यह अनुपाद ए यानि परिबृत बृत की बात कर रहे हैं यहाँ परिबृत का यह अंताबृत हो गया यह परिबृत हो गया लाओ लिख का area होता है πाई R² πाई already constant है पहले भी question आया था उसमें बताया थे ठीक है ना कि जो constant उसको काड़ दो तो area क्या होगा? R का square होगा area क्या होगा? R का square होगा R यानि कि अन्तावित का तिरूजिया 1 है तो इसका square तो 1 परिवित का तिरूजिया दो है तो इसका square करोगे दच्छार यानि इसका area का अनुपात होगा एक अनुपात चार बस कोई भी माप हो हमें कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है ठीक है तो परीवरीत अन्तवित का सित्फल का अनुपात sorry परीवरीत अन्तवित होगा क्या याद रखिएगा कि अंतवित अपरीवरीत की तिर्जिया की बात करें तो एक अनुपात दो होगा area की बात करें तो एक अनुपात चार होगा परिमाप की बात करें तो एक अनुपात दो ही होगा क्योंकि परिमाप होता है टू पाई आर टू पाई आर तो पाई कॉंस्टन हाटा दो गए तो परिमाप मतलब परीधी का जो अनुपात होगा तिजिया के अनुपात में होगा तिजिया एक अनुपात दो में होगा ठीक है तो उम्मिद करते हैं यह बात आपको याद होगा इसमें माप कुछ भी रहे, उसे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला हमको है चलिए अगला कोशन यहाँ पर देखते है हमें लगता है अगला कोशन भी कुछ इसी धंका है कि संबाहो तिर्भूज तथा उसके परीवरित का सित्फल कानुपाद की बता है देखो हमसे पुछा है कि संबाहो तिर्भूज और उसके परीवरित का सित्फल का रेसियो बताओ यह नहीं परीवरित का सित्फल का रेसियो बताओ यह हमसे पुछा गया है तो अगर हम इसकी संभाहोत त्रभुज की भूजा हम मान लेते हैं तो परिवित का एरिया निकाल सकते हो क्या बिलकु निकाल सकते हैं ठीक है ऐसा करते हैं त्वासा अगर हम इसको ए मानते हैं तो यह आपको पता है न ए होता है दू ए होता है एक यह होता है दो रूट थिरी होता है यह तो आपको पता है अगर हम सम्मे ए लगा दे है अनुपात करूप में ए है ठीक है तो हम इसको टू ए कह दे इसको ए कह दे और इसको ए कह दे ठीक है तो सालसी निकल गया अब संभाहो त्रभुज का एरिया निकालोगे अब यहां पर देखो कि अगर संभाहो त्रभुज का एरिया निकालोगे तो क्या होगा फोर गुनी भुजा स्कॉाइर भुजा कितना होगा यह होगा तो भुजा का स्कॉाइर करो दो चार त्या 12a स्कॉाइर हो जाएगा ठीक है अब इसको हल कर दीजेगा आपका एंसर आजाएगा कैसे हल करिएगा चलिए हल करके आपको बताता हूँ तो रूट 3 बटा 4 गुने 12 A2 इसको गुना करिएगा ये वाला तो पाई का मतलब होता है 22 बटा 7 तो क्या होगा वे भी उलड़ जाएगा 7 बटा 22 गुना 4 A2 अब देखिए तो करता है तो कार दीजिए A2 से A2 तो मेरा कर जाएगा ये 4 तीया 12 भी कर जाएगा नहीं अब नहीं कर जाएगा तो हो जाएगा सतिया 21 रूट 3 अनुपा 22 अठास ये अनुपात जो है पाई की रूप में ही दिया है अगर पाई की रूप में दिया है तो पाई की रूप में भी निकाल सकते हो ये तो मेरा एंसर हुआ ही हुआ अगर πाई की रूप में निकालना होगा तो कैसे निकालोगे तो अबर हम इधर निकाल देंगे इसको उभी रहने देते हैं तो यह हो जाएगा रूट 3 वटा 4 गुनिय 12 A square और अगर इसको πाई ही मान लेते हो इसको πाई ही मान लेते हो तो πाई मानोगे तो क्या हो जाएगा एक बटा पाई गुने फूर एस्कॉर ए हो जाएगा ठीक है अब इसको हल करोगे तो एस्कॉर से एस्कॉर चारतिया बारा नहीं अब तो कटेगा नहीं तो हो जाएगा थिरी रूट थिरी उपर में नीचे में आ जाएगा फोर पाई यह आएगा पाई की रूट में थिरी रूट थिरी फोर पाई याने की उप्शन सी आपका कर्डट हो जाएगा ठीक है बस ऐसे बना लोगे इसको कहीं को दिक्कत नहीं है अब यहाँ पे एक बात गौर करने वाले था क्या कि हमें रेशियो निकालना था ठीक है तो जब रेशियो की बात होती है तो यह यह देना क्या जरूरी है नहीं कोई जरूरी नहीं है अब देखो अगर हम पहले पढ़ चुके हैं कि कोई भी अगर संबाहू तिर्भूज है तो संभाहूत तिर्भुज में यह जो ratio होता है दो होता है, एक होता है, दो root 3 होता है अब इसी की मदद से सिधे निकाल दो क्योंकि ratio ही निकालना है तो संभाहूत तिर्भुज का सेथफल क्या होगा तो हम कहेंगे root 3, beta 4, गुनिय, भूजा, इसक्वार भुजा कितना है, तो 2 root 3, इसका square करोगा तो 4, 3, 12 हो जाएगा, नहीं, यानि कि इसको कह सकते है 3 root 3, नहीं, सिधा सिधी, 4 से कड़ जाएगा परी बित का तिजिया क्या होगा, तो बित का तिजिया होता है pi r square होता है, नहीं, pi r square तो pi, r कितना लोग है, तो r e बार लोग है तो 2 square कितना हो जाएगा, 4, 4 pi अब ये कड़ी गया, 4, 3, 12, यानि उपर में बच गया 3 root 3, अनुपात 4 pi, आपका प्रस्त का जवाब हुआ कभी भी ratio निकालना है, तो इसको x मानने की, ये मानने की कोई आप सकता, नहीं है, लेकिन हाँ, भैलू निकालना है, तो गुनन फल में हमेशा ratio को माना जाता है, हाना, ये धियान दिजिएगा, उसके अन्त में एक constant लगा कर ही हल किया जाता है, आगे बढ़ते हैं, अगले question में, करता है किसी संभाहोत रभुज की परिवित की तीजिया 8 cm है, तो अंतावित की तीजिया क्या होगा, तो ये तो मौखिक निकाल लोगे, नहीं, परिवित की तीजिया दुगना होता है, तो अंतावित की तीजिया कितना होगा, आधा, यानि की 8 का आधा कितना हो गास 4, अगल, बताते हैं, यहांपे कहता है कि एक संभावत्षों की परी टिर जिया, तो हम सबसे पहले तो यह लिख लेते हैं, ए होता है दो, ए होता है एक, ए होता है दो रूड़िए, हम बार बार इसलिए लिख रहे हैं ता कि आपको याद हो जाए, परिवित की तीजिया आठ सिंटिमीटर यानि कि ये दो का भिलू दिया है आठ सिंटिमीटर अन्तावित का तीजिया क्या होगा यानि कि इसका मान आपसे पुछा जा रहा है अरे भईया दू है ये एक तो इसका आधा यानि कि चार सिंटिमीटर अगला question है कि एक संभाहोत्रूज की परतेक भूजा का मान आपको अगले question में दिया है ठीक है चलो उसको भी देख लो कहता है एक संभाहोत्रूज की परतेक भूजा 14 रूट 3 सिंटिमीटर है अब यह फीगर बनाने के आप सकता नहीं है अब तो दिमाग में आप लोगों को बैठ गया होगा यह ठीक है यह दो है एक है यह दो रूट 3 है ठीक है यहाँ पर कहता है कि परतेक भूजा 14 रूट 3 यानि कि एनुपातिक एक का भेलू हो गया 14 रूट 3 सिंटिमीटर था हम 14 14 रूट 3 सिंटिमीटर है तो अंताबरीत का शित्फल बताओ तो परतेक भूजा है न जी कहता है किसी संभाहों तो परते एक भुजा 14.3 cm यहां से भुजा है 2.3 तो हम कहेंगे 2.3 बराबर 14.3 cm तो अगर हम एक कमान निकालेंगे तो क्या यह अंतर बृत का तीजिया निकल जाएगा बिल्कु निकल जाएगा कितना आएगा तो इसका 7 गुना है यानि कि 7 cm नहीं यानि कि R आपको पता हो गया 7 cm आप पता नहीं किया जा सकता है अंतर बृत का सित्फल क्या होगा तो हम तो जानते हैं बृत का सब्सक्राइगा पाई आर इसक्वाइर होता है यह कहता है कि एक आठ मीटर भूजा वाला संभाहु तिर्भूज है चलो एक आठ मीटर भूजा वाला संभाहु तिर्भूज है संभाहु तिर्भूज में एक ब्रित हीचा गया है चलो एक ब्रित हीचा गया है यह वाला तो तिर्भूज के बचे हुए शेत्र का शेत्फल क्या होगा तिर्भूज का जो बचा हुआ शेत्र है उसका शेत्फल क्या होगा यानि ये वाला का area हमसे पूछ रहा है ये वाला अब भी और संता माने पूछा है तो इतना तो बचा है हमें पता है कि ये सेषभाग का जो area होगा सेषभाग का जो šत्फल होगा वो होगा तिर्वूज का शत्फल में इसे बृत का सित्फल को घटा देंगे बृत का सित्फल क्या कर देंगे माइनस कर देंगे तो इसकी भुजा दिया है 8 cm तिरुज का सित्फल हो जाएगा रूट 3 बटा 4 गुने भुजा 20 स्कार 8 भुजा दिया हुआ है एक कमान यहाँ पर दिया हुआ है तो 8 का सित्फल कर दिया हुआ है तो आप कह दोगे कि 2 रूट 3 का भेलू है 2 रूट 3 का भेलू है 8 तो एक का भेलू कितना होगा तो 8 वाई 2 रूट 3 होगा यह 4 से चला जाएगा, 4 बटा, रूट 3 होगा, यानि R का मान यह हो जाएगा, तो यहाँ पे अगर हम यह बृत का एरिया निकालें, अंतर बृत का एरिया निकालें, अंतर बृत का तीजिया एक है यह वाला, ठीक है, यह निकला, तो πाई R स्कॉार होता है, पाई का मान होता ह तीन दसंबलब एक चार ऐसे तो होता है 12 बटा साथ हना पाई आर इसक्वाइर R है 4 so 16 इसक्वाइर करिए गाता रूट 3 का स्क्वाइर कर तो हो जाएगा ति अब इसको हल कर लेंगे तो तो मेरा इंसर आ जाएगा, यह 16 बार में चला जाएगा, यानि कि रूट 3 गुना सोला होगा, रूट 3 कमान होता है, एक दसमलब साथ तिन दो गुना सोला माइनस, यहां पर आएंगे, तो यह हो जाएगा, अगर इसको काटते हैं आप, तो एक बार में, दसमलब, एक में भागने, जीरो, चार चार तिया, बारह, एक दसमलब, जीरो, चार गुना सोला, यहां आएगा, आप इसको गुना कर लें, आप उसके बार, हल कर दें मेरा एंसर आ जाएगा, ठीक है, अब कल्कुलेट यहां पर कर देते हैं, सोला दूनी, बाकि तीन, सोलती है, अर्टालीज निकामन के एक, बाकि पाच, सोल सते बलोतल से होता है, नहीं, अब पाच शेत, एक सो सत्रह के साथ, बाकि एगारा, सोला एक आएगारा, सत्ताइस, तीन आंके बाद दसमलब हो जागा, आ यहां पर गुना करेंगे, तो सोले चो, चौन सथ, और सोला, सोला दसमालब चौन सथ हो जाएगा, इसको आप घटाईएगा, नहीं, तो इसको एगो हटाओ न, तो इक कितना, 11 में से 4 गया, साथ, 6 में से 6 गया, 0 दसमलब, 7 में से 6 गया, एक, दो में से 1 गया, यानि की 11 11.07 है न आपका लगभाग मान आएगा ठीक है ये लगभग मान 11.07 आएगा आपसे देखो तो 11 ऑफसें में है या नहीं तो ऑफसें B में 11 है तो B आपका सही हुद्धर हो जाएगा ठीक है असंता हमान निकालना था के लिए को दिखकत नहीं आगे पढ़ें अगला कॉस्चन म अगला कोशन के अगर बात किया आजा तो कहता है कि एक संभाहो तिर्भुज की भुजा आठ सिंटिमीटर है तो परीव बृत तथा अंतर बृत का सित्फल का अंतर क्या होगा ठीक है चलो देखते हैं एक संभाहो तिर्भुज है और इसकी भुजा आठ सिंटिमीटर दिया है यानि कि एक कमान आठ है ये तो हमको पता है न ये होता है दो ये होता है एक ये होता है दो रूट थिरी यानि ये कह रहा है कि अनुपातिक दो रूट थिरी बराबर आठ सिंटिमीटर भुजा है आठ सिंटिमीटर तो अगर हम एक कमान निकालना चाहें तो कह देंगे 8 by 2 root 3 नहीं यानि कि 4 बटा root 3 यह हमारा और निकल जाएगा शोटकी यह और अगर अनपातिक 2 कमान निकालना चाहें तो इसका डबल हो जाएगा यानि कि 8 बटा root 3 यानि कि यह हमारा और कमान निकल जाएगा अंताब्रित यहां पर कहता है कि परीब्रित अंताब्रित की बीच शित्फल का अंताब्रित क्या होगा यानि कि परीब्रित का शित्फल हमें निकालना है शित्फल का अंतर निकालना है परिवित का शित्फल क्या हो जाएगा तो कहोगे पाई आर इस्क्वाइर अंतर इस्क्वाइर का पाई आर इस्क्वाइर ठीक है तो पाई तो कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा r square minus r square नहीं अब यहाँ पर थ्वासा calculation के लिए या फिर चलो शुरू हो जाओ 22 बटा 7, r square कितना होगा तो 64 बटा 3 होगा यह वाला r square कितना होगा तो 16 बटा 3 होगा यानि कि 22 बटा 7 गुना 14 में से 6 गया यह नहीं होगा 14 में से 6 गया 8 5 में से 1 गया 4 बटा 3 होगा 16 48 आपका कड़ जाएगा यह आपका प्रस्न का जवाब आएगा ठीक है पुनांक में है कोई बात नहीं तो पुनांक में इसको change कर दो 16 32 के दूबागी 16 32 बटा 7 यानि कि आपका हो जाएगा 7 35 50 पुनांक 2 बटा 7 चलिए आगे का कोईशन देखते हैं अगला कोईशन क्या कहता है अगला एक यहाँ पर कोईशन है कि किसी संभाहो तुर्भूज के परिवरीत और अंतावित का सेत्रफल का अंतर दिया है 44 परिवरीत और अंतावित के एरिया का अंतर 44 एक बद बताओ अगर अगर हम यह बात करूँ हाना तो यह होगा 2 यह होगा 1 यह होगा 2 रूट 3 इतना तो पता है हाना चुकि एरिया निकालना है गुना के रूप में आएगा तो ऐसा मान सकते हैं यह 2 यह होगा तो यह यह होगा 2 रूट 3 ऐसा मान सकते हैं के नहीं मान सकते हैं बिलकुल मान सकते हैं अब यहां पर हमारा प्रस्ण है कि परिवरीत और अंतर बित का एरिया का अंतर 44 है तो परिवरीत का तिरिया यह होगा तो इसका area होगा परिवरित πाई r square अंतर परिवरित πाई r square नहीं जो दिया हुआ है परिवरित का area अंतर परिवरित का area परिवरित अंतर परिवरित का area का अनुपात है 44 यानि कि बराबर हम लिख सकते हैं 44 पाई अगर common ले लेते हैं तो यह हो जाता है R square minus R square 44 अगर Pi कमान पूट कर देते हो तो R square minus R square कमान आ जाएगा 44 बटा 22 अब बटा 7 नीचे तो उपर कर दो यानि कि R square minus R square आपका आ जाएगा 2 दूनी 44 14 नहीं अब यह R कौन है तो यह वाला इसको बदले हम लिख सकते हैं ऐसा करते हैं यहीं लिख देते हैं यह R कौन है यह वाला तो दू दूनी 4 A square हो गया यह R कौन है यह वाला A square हो गया A आ गया 14 यानि कि 3 A square आपका आ गया 14 तो A square आपका आ जाएगा 14 बटा 3 यानि कि A आपका आ जाएगा under root 14 बटा 3 हम से पुशा है ए निकला है ए कमाझ निकला है भूजा निकला है हाना अगर यहाँ पर यह ना मान के एक्स भी माना जा सकता है ए में आपको confusion हो सकता है तो इसको एक्स कर देते हैं थ्षाद डेदी के लिए हाना तो आपको थ्षाद समझने में सुबधा होगा ठीक है दो रूट थिरी, एक्स, एक्स का मतलबी वाला, अंडर रूट 14 बटा अंडर रूट 3, इससे यह आपकर कर जाएगा, यानि कि दो रूट 14, इसकी भुजा है, हम से पुछाए कि संभाहो तुर भुज का एरिया बताओ, ठीक है, तो एरिया निकाल देते हैं हम पर, तो तुर तुर भुज का एरिया क्या होगा, तो हम कहेंगे, रूट 3, बटा 4, गुने भुजा इसका है, भुजा हमको यह पता हो गया है, तो दू दूनी 4, गुना 14, नहीं, इसका इसका है 4, रूट 14 का इसका है 14 होगा, काड़ दो 4 से 4, यानि कि 14 रूट 3 आपका प्रसन का जवाब होगा, सिंटीमीटर में है, तो बर्ग सिंटीमीटर में है, तो बर्ग में है, 14 रूट 3 आप्शन देखकर आप मार सकते हैं, हाँ, C में है, चलिए आगे कुछ इजी कोश्चन आ रहे है, उसको भी देख लेते हैं, संभाहो तिर्भुज में ज्यादा कुश करने के आप सकत हुआ है, जो इंसंभाहों की बात आवे, तो ये तो हमको पता ही है न, यह होता है दो, यह हुता है, एक यह होता है, दो रूट 3 हमसे बोला कि उचाई जो है, 15 सिंटीमीटर, पहले बो रहा था माध का, तो माध का भी होता है, उचाई भी होता है, यानि कि ये तीन का बताना चाहरा है कि 15 cm है तो आपको बताना है कि तिर्भुज का शित्फल क्या होगा यानि कि एरिया बताना है कोई बात नहीं हम पहले हम 2 रूट 3 निकाल लेते हैं तो 2 रूट 3 कमा निकालोगे जो इसके भूजा होगा कितना होगा 15 बता 3 गुने 2 रूट 3 होगा ठीक है ये 5 से ये कर जाएगा यानि कि 10 रूट 3 हो जाएगा क्या भूजा नहीं ये क्या निकल गए इसकी भूजा निकल गया 2 रूट 3 कमा अदर इसकी भूजा निकल गया हमको संभाहोत रूज का शित्फल चाहिए था शित्फल क्या होता है रूट 3 बता फोर गुने भूजा इसको इसका इसका इसकार करो तो हो जाएगा 100 रूट 3 का गुना तो 3 हो जाएगा ये पचीश चो सो कर जाएगा यानि पचीटी या 75 रूट 3 बर्ग सिंटीमीटर या बर्ग मीटर जो भी हो वो आपका इंसर हो जाएगा सिंटीमीटर में है तो बर्ग सिंटीमीटर ठीक है चलो आगे अगला कोशन अगला कोशन देखा जाए तो ये कहता है कि किसी संबाहो तर्भुज का सिस्लम दिया है कोई बात नहीं सिस्लम का मतलब उचाई ही होता है सिस्लम का मतलब उचाई होता है तो उसका सित्फल क्या है तो सिस्लम कहे उचाई कहे बात एक ही है तो उमीद करते हैं ये वाला कोशन आप बना लेंगे यहां पे वो राय की माध का है 6 root 3, यानि कि यह पूरा है 6 root 3, यह इसे पूरा कितना है, 3 है, तो हम कहेंगे यह 3 का भेलू है 6 root 3, 6 root 3, तो हमसे बताना है कि तिर्भुज का area क्या होगा, तिर्भुज का area निकालने से पहले हम भुजा निकाल लेते हैं, यानि 2 root 3 कमा निकाल ल क्या है जी सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर, क्या निकल गया, तिर्भुज की भुजा निकल गया, हमसे पुछता है कि तिर्भुज का शेथफल क्या होगा, तो तिर्भुज का शेथफल तो आप जानते ही हैं, कि रूट 3 वटा 4 गुने भुजा इसक्वाइर होता है, यानि रू D option हो जाएगा नहीं, चलो आगे बढ़ते हैं, अगला question में, अगला question यहाँ पे दिया है, area, है ना, शित्फल दिया है, अब हमसे मात का पूछता है, कोई बात नहीं, चलिए, पहले तो संभाहोतरूज बनाए, यह तो हमको पता है न, यह तो हमको पता है, यह दू होता है, य हम जानते हैं, अब यहाँ पे area दिया है, area क्या होता है, संभाहोतरूज का तो हमको पता है, root 3 वटा 4 गुने भूजा square, यह वाला मान हमको दिया हुआ है, 9 root 3, बर्ग मीटर, हमसे मात का की लंबाई पूछता है, एक बद बताओ, कि चुकि A square, भूजा यहाँ पे 2 root 3 का square न हल करो, तो हल करोगे तो क्या करोगे, कि root 3 वटा 4 गुने A square, यह भूजा के square, कितना होगा, 4 तीया, 12 x square, 12 x square, बराबर 9 root 3, कटेगा जी, root 3 से root 3 आपका कड़ जाएगा, यह 3, 4 तीया, 12, आई यह 3 बार में कड़ जाएगा, नहीं, x square बराबर 3, तो x बराबर हो जाएगा, root 3, ठीक है, यह x कमान निकला, हमसे पुशा की माधिका की लंबाई बताओ, अब तुम्हीं बताओ माधिका, माधिका मिंस यह वाला, यही इसका उचाई होता है, यही इसका माधिका होता है, यही इसका माधिका होता है, जो भी कहो न, यही होता है, तो कितना होगा माधिका, को देखते हैं अगला question क्या कहता है ठीक है करता है संभाहू तिर्भूज एक के अंदर एक बृत है चलो ये कह रहा है कि एक संभाहू तिर्भूज है चलो भाईया इसके अंदर एक बृत है चलो अंदर एक बृत मैंने बना दिया बीत के अंदर एक बर्ग है लो इसके अंदर भी एक बर्ग है चलो इसके अंदर भी हम बर्ग बना दिया तो बर का शेत्फल तो तिर्भूज का शेत्फल आपको बताना है तो तिर्भूज का शेत्फल तिर्भूज का शेत्फल और बर का शेत्फल में क्या अनुपात होगा बर के शित्फल में क्या अनुपात होगा यह हमारा कोशन है कोई बात नहीं चलिए बनाते हैं है अब यहाँ पर एक बात तो आपको पता ही है कि अगर ये वाला आप घीचते हो तो एह होता है दो एह होता है एक ये होता है दो रूट थ्री इतना तो सब को जनकारी है है या न अब यहाँ पे ध्यान देना संभाहु तिर्वूज के अंदर बृत है यानि कि अंता बृत है यह क्या है अंता बृत है तो अंता बृत का मतलब यह हुआ कि कहीं ने कहीं जिस बृत की बात तुम कर रहे हो वो अंदर में बृत है इसके अंदर में बृत है हम अला लग करके ब अगर ये अंतरवित का तिजिया ये है ये बृत के अंदर बर्ग है अगर ये बृत के अंदर आप बर्ग बनाओगे बृत के अंदर अगर आप बर्ग बनाओगे तो ये बर्ग का बिकर्ण कौन होगा सो बता दो तो ये बर्ग का बिकर्ण कहीं ने कहीं ये होगा ऐसे ऐसे तो बर का बिकर्ण यानि कि ब्रीत का ब्यास हो जाएगा अब ब्रीत का यी तिजिया है एक तो ए भी एक ए भी एक यानि कि बर का बिकर्ण जो होगा कितना हो जाएगा दो हो जाएगा जब बर का बिकर्ण जो होगा बर का विकंड बराबर आपका फर्मूला पता होगा बर का विकंड बराबर होता है रुट्टू गुने भूजा नहीं आए है आपका दू तो ये रुट्टू से ये दो कड़ जाएगा रुट्टू बार में यानि कि बर की भूजा आजाएगा root 2 नहीं बर की भूजा क्या आ जाएगा root 2 यानि जिसकी बात कर रहा है हना उसका हमने सारा चिपता हो गया हमें संभावत रूज का area चाहिए जो होता है root 3 बटा 4 गुने भूजा square भूजा ये हो गया हना इसका square करो गता चारती है 12 हो जाएगा और बर का भूजा बर का area क्या होता है भूजा square इसका भूजा कितना है root 2 root 2 का square करो गते हो जाएगा 2 काटोगे ये तीन बार में यानि कि 3 root 3 अनुपात 2 आपका प्रसन का जवाब होगा ठीक है कुछ भी नहीं करना था इस question में बहुत आसा question था और यह option C में हमें दिखाई दे रहा है अगला question देखो अगला question क्या कहता है अगला question क्या बात किया जाए तो ये कहता है कि किसी बर्ग का बिकर्ण 12 root 2 cm है और जिसके अंदर एक ब्रीत है यानि कि एक बर्ग है चलो एक बर्ग हम पहले बना ले ठीक है बर्ग के अंदर एक ब्रीत है चलो बर्ग के अंदर मैंने ब्रीत बना लिया ब्रीत के अंदर एक संभाहो तिरूज है ये भी मैंने बना लिया दिया था कि बर्ग का भी कर्ण हमें दिया हुआ है बर का विकर्ण हमें दिया हुआ है कितना बर का विकर्ण दिया हुआ है 12 रूट 2 सिंटीमीटर हमें बताना है समभाव तिरूज की भूजा कैसे निकालोगे सो बताओ तो एक बात हमको बताईए यहाँ पे कि बर का अगर विकर्ण पता है तो आप जानते हैं कि बर्ग का विकर्ण बराबर होता है रूट टू गुने भूजा यह गिविन है बारह रूट टू तो रूट टू से रूट टू आपका कड़ जाएगा यानि कि बर्ग की भूजा आपका आजाएगा बारह नहीं बर्ग की भुजा कितना आ जाएगा 12 आ जाएगा अब थ्वासा इसको हम निकालते हैं बर्ग के भीतर है ये ब्रीत ठीक है तो चलो बर्ग के भीतर अगर ये ब्रीत है तो ये आपका बर्ग है नहीं इसके भीतर अगर आप ब्रीत बनाते हूँ तो सबसे पहले हमको बताईए कि ये ब्रीत का ब्यास कौन होगा तो कहोगे इसका ब्यास या तिर्जिया तो ये होगा तिर्जिया हो गया ये हो गया और ये इसकी भूजा तुम पता कर लिया बारा यानि कि ये बारा हो गया ये क्या हो गया बारा तो यह जो अंदर में बृत है उसकी तिर्जिया हो जाएगा 6 नहीं कितना होगा 6 है होगा यानि कि यह तिर्जिया कितना हो जाएगा बृत का 6 चलो बृत का निकल गया बृत के अंदर क्या है संभाहो तिर्भूज तो बृत के अंदर अगर संभाहो तिर्भूज है यह आपका बृत है इसके अंदर अगर आप संभाहो तिर्भूज बनाते हो ठीक है तो यह तो पता है ना कि यह जो संभाहो तिर्भूज आपने बनाया ठीक है यह वाला बार्ट कितना होगा यही ने बृत का तिर्जिया और दो आप में देंदा दोरूट थिरि नहीं यह तो आपको पता है अब यहां पर बताओ कि यह जो बृत का तिरजिया और गोर है छह संटीमेटर नहीं है कहीद कहीद्प I charter їх हो गया villa सेंटीमेटर हम यह कहना चाहरा है कि यह जो डू आया हुजब इसी वाला का ठीक है अब यहाँ पे तो हम कह सकते हैं न कि अनुपातिक दो का भेलू हो गया 6 cm हमसे यह तिर्भुज की भूजा पुछा था तो यह हो जाएगा 2 रूट 3 cm नहीं तो 6 बटा 2 गुना 2 रूट 3 cm यानि 2 से 2 कट गया 6 रूट 3 cm क्या आएगा तिर्भुज की भूजा आएगा एरिया पुष्टा एरिया भी हम बता देते परिमाप पुष्टा परिमाप भी हम बता देते ठीक है अब देख लिए यहाँ पे तिर्भुज की भुजा 6 रूट 3 cm है c आपका सही उत्तर होगा ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कोश्चन में उब यह नहीं सांति तिन कोश्चन के लिए अगले एक वीडियो में जाएं तो फिर कंसेप्ट कहीं नहीं भूल जाएगा जब तक आप आगे यहाँ पर कहता है अगला कोश्चन की एक बर्ग के अंदर एक बृत बना ही डालते हैं चलिए यह बर्ग हो गया हमारा इसके अंदर एक बृत बनाया गया है जिसकी भूजा आपको दिया हुआ है चार रूट थिरी सिंटी मीटर आपको बताना है कि बर्ग का भिकण क्या होगा बर्ग का भिकण क्या होगा देखिए यह सारे कोशन है न चुकि हम जब भी बहुत बार लगते रहें तो ट्रेंगल पढ़ रहे हैं फिर आयत अवर पढ़ेंगे हम और उसके बाद बित पढ़ेंगे हम तो वृत में रखते थे बृत में रखने से सुब्धा यह मिलता था कि हमें तिर हुज के बार劲 हे जनकारी मिल गए बेर आप तीनों से मिला हुआ कोश्चन ही यक लेकिन कहीं ने कहीं अभी हम संभाहों तिर्वुज का कंसेप्ट पढ़ रहे थे इसलिए यहां पे हम इसको रखना ज्यादा उज्य समझ में आएगा इस विज़े से कॉस्चन को हम यहां पर रखें हैं ठीक है क्योंकि मेरा कॉस्चन रखने का एक तरीका ही अलग होता है ताकि step by step उसको हम सीख सकें गिन कर सकें नहीं ऐसा नहीं कि जोर के बाद सोहाविक है घटाव होना चाहिए घटाव के बाद गुना अत्यब होना चाहिए भाग नहीं लेकिन चुकि मिलू ही में कभी भाग म समको समझ में आये ठीक है अईसलिए मेरा कोश्चन आसान लगता है तो सब लोग को कहना भी होता है कि सर आप लेवल तो सब बढ़ाई है लेकिन step में करवाने का नतिज़ा यह है कि कहीं ने कहीं सारा के सारा इजी हो जाती है दूसरी बात कि आप देखे होंगे हम जो हम को注 direct with SMC immune में ला रहे हैं तो कोई 10 Pのは 2 का को सब्सक्रान कर लोगने के सबस्क्राइब, कुस इछ सब्सक्राइब कर रहे है ने की जाता है यह यह हम से नहीं होता है कि साल भर माईत को ही पड़ता नहीं होता है अंद में वो हार जाता है लगता है कि मैः हम से नहीं होगा हकीकत तो है कि अंडर्टेन का सिलेवास आपका एक्जाम में आना है, अंडर्टेन, अंडर्टेन याद रखेगा, चाहे जमीती हो, अलजेबरा हो, मेंसुरेशन हो, कोई भी हो, हना, अंडर्टेन तक ही आएगा, यह जो सिंपल, कॉमन सेंस की बात है, सोच सकते हैं, B.A. पर CGL निकलता जरूर है, असनाता पर निकलता जरूर है, क्या उसमें बर्णेशन है, कि कोई B.A.C. जो साइंस से रहेगा, मैथ से रहेगा, वही उस फारम को भरेगा, नहीं, इतिहांस से भी जो B.A. किया है, वही उस फारम को भरेगा, तब बेचारा एतिहांस से जो B.A. किया है, वह मैट्रिक के बाद तो मैथ पढ़ा ही नहीं, इंटर किया वो, आये किया था, फिर B.A. किया है, मैथ अगर नहीं पढ़ा है, तो फारम नहीं भरेगा, क्या, वो एकजाम नहीं देगा, क्या, देगा या नहीं देगा, अगर देगा, तो कौन कोशन पुछेगा, जो अंडर्टेन का होगा, जो वो पढ़ा है, क्योंकि कंपडिशन सब के लिए एक समान होती है, ये नियम का खिलाफ कभी नहीं वो जा सकता है, इसलिए इस दिमाग से इस भरमित जो दिमाग है, हाँ एका वार, एका कोशन अटपटा आपको दिखाई देता है, तो देता है, उसके चलते अपना आत्मिस्वास को मत खोएं, आत्मिस्वास बरकरार रखें, आप प्रिवियस कोशन ज्यादा तोर पे बनाएं आप, आलतो फालतो प्रेटिस्ट से बचें, आप प्रिवियस बनाएं, आपको ज्यादा फैदा करेगा, ठीक है, चलो, बकवास करने का आदत है, अगर सुरू हो जाएंगे, तो आदा आईए, दो रूट थिरी का मान दिया हुआ है, चार रूट थिरी सेंटी मीटर, तो हम कह सकते हैं, कि दो रूट थिरी का भेलू, अगर चार रूट थिरी सेंटी मीटर है, तो एक का भेलू क्या होगा, या दो का भेलू क्या होगा, सबसे पहले बताओ, दो का भेलू क्या ह यानि कि इसके ऊपर जो बृत रहा होगा ये वाला ठीक है ना इसकी तिर्जिया आया यानि कि ये दो का भेलू आया चार संटीमेटर इस बास समत हो या नहीं हो ये वाला ये आया चार संटीमेटर यानि कि ये बृत का तिर्जिया हमारा निकल गया चार संटीमेटर ये जो ब ब्रीत का जो ब्यास रहा होगा, ये वाला, है न, वही तो ये बर का भुजा रहा होगा, और ये ब्रीत का तिर्जिया पता कर लिए कितना, दो, यही न तिर्जिया है ये ब्रीत का, ब्रीत का तिर्जिया पता कर लिए दो, यानि कि, सुरी, चार, कितना, चार सेंटीमेटर, तो अगर यह 4 cm है, यह 4 cm तो यह भी 4 होगा, यानि कि यह पूरा भूजा आपका जो बर का होगा, वो 8 cm का होगा, नहीं, हमसे क्या पुछा गया था, बर का भिकर्ण, अब तुम ही बताओ, कि बर का भिकर्ण क्या होगा, तो हम कह देंगे, बर का भिकर्ण बराबर, रूट 2 गुने भूजा होगा, नहीं, भूजा आ गया 8, तो 8 रूट 2 cm है न, देख लिजिएगा, यह हमारा प्रसंद का जवाब होगा, 8 रूट 2 cm, 8 रूट 2 यानि कि आपका सही होगा, तो यह हम तिर्भुज का पहले concept सिखा, उसके पाद उस पर ठेरो एक्जामपल में ने किया, ठीक है, और example अगर बनाना चाहें, तो mensuration में इतना example बन सकता है, कि एक तरह पुरा arithmetic हो जाए, आएक तरह mensuration हो जाए, तभी mensuration का example कमेगा नहीं, ठीक है, उतना हमें नहीं करना है, अगर mensuration से 2-4 सवाल हमें आती है exam में, तो बस एक काफी है, सारा type का question में ने करवाया है, अ